दोस्तों विंग इंग्लेश क्लासे में आपका फिर से एक बार स्वाकत है और आज जो वीडियो है वो वीडियो होगी पार्ट टू रोमिय जूलियट पोयम की जो सेकेंड यर्प यूजी की फस्ट पोयम है पिछले बार जो मैंने आप लोग को रोमियो जूलियट के बारे में काफी चीज़े मैंने बताई थी चलो थोड़ा बहुत हम लोग समरी उसका देख लेते हैं यह थोड़ा सा रिवीजिन वगरा कर लेते हैं तो मैंने लास्ट आम बताया था कि रोमियो जूलियट यह दो एक लवर्स होते हैं और वेरोना एक नाम का एक शहर होता है वहाँ पर जहां कैपलिट्स और मॉन्टेक नाम के एक दो परिवार से इनका तालुक होता है और जो ये कैपलिट्स और मॉन्टेक्स हैं ये दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन होते हैं और मैंने ये भी बताया था कि जो रोमियो है वो जूलियल को प्यार करने से पहले रोजलीन नाम की लड़की साथ उसका कुछ अफेर वगरा चल रहा था लेकिन रोजलीन का रोमियो में को इंटरस्ट नहीं था रोमियो इतना डिप्रस हो चुका था कि उसे उसका प्यार मिलन जाते है उसे जो के अप्लेट्स फैमिली ने उसको रखा था और वहां उसकी मुलाकात होती है जूलियट के साथ में तो यहां तक हम लोग ने यह बात हम लोग ने पिछली वीडियो में बताया था अब यहां पर दो रोमियो बिलॉंग तो तो फैमिली अफ मॉन्टेक्स ही उसको बिलाए नहीं तो आप इनको यह वहां जाना है उनको तो रोजलीन को देखना है तो कैसे जाएंगे मॉन्टेक्स यह जो लोग थे रोमियो और उसकी जितने भी दोस्त वखरा उन्हें ने अपने आपको बदल दिया अपने आइडिटी को छुपा दिया ठीक है इससे क्या हुआ कि जो मॉन्टेक्स के फिर वो कैपिलेट्स के पार क्स का इस तरह से खुबसुरत थी वो कि उसकी। श चरुब शकुम भी करने वाला कोई ने इस तरह से इस पोयम में बताया गया जैसे को अप्सरा हो या कुई एसी कोई आसमा से नीचे उतरने वाली कोई ऐसा इस तरह से कोई डेवी वागर है號 डैन क कैसा है तो जब रोमियो ने जूलिएट को देखा तो इतना खुश हुआ कि वो रूजलीन को ही भूल गया अफर दांस लांस लांस दाट शीज़ डाटर ओ लॉड का पिलिट शीफ अट्रक्टेट तो दान फ्रम फेमिली अब यहां पर जो आग लगी दिए दोर तरफ लगी इसका मतलब है जब रोमियो ने जूलिएट को डांस करते वे देखा तब रोमियो जूलिएट पर काफी फि चुकिए फियांसी बोलते हैं हम लोग जिसके साथ मंगनी होती है ना उसको फियांसी बोलते हैं तो उस आदमी का नाम था पैरिस ठीक है पैरिस एक जगे का नाम है एक आदमी का नाम भी पैरिस हो सकता है तो अब यहां पर ट्विस्ट यह है कि जूलिट और रोमियो जब दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं, तब उनको पता चलता है कि, कि रोमियों को पता चलता है कि जूलिट जो है, वो दो दूश्मन पार्टी से उसका तालुक है, अब क्या किया जाएं? अब जो नीचे लिके हुए जो वर्सेस है, यानि वर्सेस का मतलब होता है, जो लाइन्स जो बोली गई बाते, ये जो है, ये उनके प्यार को दरशाती है, तो चलिए, रोमियों ने क्या कहा, मैंने पिछले बार आपको बताया था वीडियो में कि, रोमियों को कुछ लाइन् ये ये बहुत बड़ा प्ले का एक छोटा सा हिस्सा है, और मैंने ये भी बताया थे कि लाइन्स कितने थी और वो सारे चीज़ें, वो आप लोगों ध्यान में रखने हैं, वैसे ये एक्जाम में नहीं आते हैं, लाइन्स बगरा, फिर अब लोगों को एक बैक्राउंड द बैक्राइब करे देखिएं सुलात करे लिदेख्यां दे कर करेंगे लिदेख्यान ये शेखरी में, इनिके कर हम उर्टेख के लिदेख्यान नहीं कि ऊतक हैं, इससम्हीन देखी गए हैं उ Congress के हम ऐख करने में चे में या तुना किसे में पर रहुएं, ये मजरा आंगोंdon प्रॉटों के उपर नाक कान गाल एस सारे चीज़ों को लेकर गानी बनाते हैं और इस तरह से उसकी कंप्रेंसन करते हैं गालों की और आखों की कानों की कि जैसे की वह कोई अपसराई उत्री हो आसमान से अब यहां पर जो पहला जो वर्ड है या पहला सेंटेंस यहां पर देखो कि ओ ऐसा है इसका मतलब यह हुआ कि यह आश्चेरिस जनक बात इसक्लेमेशन बोलते हम लोग इसको इंगलिश में जब हम किसी चीज को देखते हैं और सप्राइज होते हैं तो हमारे मूझ से निकल जाते हैं कुछ चीज है बिना सोचे समझें तो यहां पर वह इतना सप्राइज हो गया देखके क्योंकि उसके इसाप से यह जो लड़की है यह सबसे ज़्यादा खुबसूरत लड़की है और वह इतना इतना सप्राइज हो कि आईसे भी कोई लड़की हो सकती है इस दुनिया में इतनी खुबसूरत जो पहला वर्ड है वो है वह जी डॉट डॉट यह ओल्ड वर्ड है इंगलिश का डज यहनी हकीकत में इंडीड अचनटों को नक si do не teach the torches to burn bright अब में फैसे किसके सतके टोटेस यानि पुराने जमने में अब अब इहां पर टोंच Interest का मतलब आज के जमाने में अंच का मतलब होता है बैटरी बोलती में लेकिन पूराने जमने में राजा-माराजों की जमाने में जो टो जो बोलते थे वो मशाल को बोलते थे पिछले जमाने में ठीक है अब यहां पर जो मशाल की जो रोशनी भार निकलती है और उसकी वो जो रोशनी है यह जूलियट की खुबसूरते के आगे कुछ भी नहीं जो रोशनी जो रोशनी माशालों को मिल रही है वो जूलिएट के वज़े से मिल रही है इतनी खुबसूरत लड़की को देखकर इसा सप्राइज हुआ था कि उसके होश ही उड़ गए थे अब वो जो देख रहा था वो पुरी इतना खो गया था वो लड़की में कि उससे कुछ सूजी नहीं रहा था पागल हो गया था वो देखकर ओ लड़की को ठीक है एक सिम्स शी हैंग्स अपाउन देशीक आफ नाइट इस को एसा मसं समझों कि आ चीक Mind ended presumably सब्सक्राइट के मतलब बहुता है और चीक का मतलब propulsion मतलब होता है लर्टकण तो इसको क्या मतलब निकाल गया गा I am night जो है वो एक एफरिकन लड़की का एक प्रिफरेंज यह इसको तुलना की गई एक औरत की औरत का जगा दिया गया है एक औरत का रूप दिया गया है ठीक है कान में जो जो जुएल्री होती है यहरिंग बोलते हो उसको वो कभी कबार जब नास्ते हुए वह जो य पढ़ाएंग गए हुए तो चोह रियु मुलक लेंगों हुए पर इधर उद्र टकरा हुए जो गल पर टकर रही है ना यह किसी लड़की के गाल पर लटकती हुई यूरिंग उसका डांस भी काफी खुबसूरत है तो इसी तरह से यह लड़की नाच रही थी ठीक है और जब वो नाच रही थी लोगों के बीच तो सेंटर आफ एट्रैक्शन थी भले ही उसके आसपास बहुत सारे लड़किया नाच रही थी लेकिन वो वो सेंटर आफ एट्रैक्शन थी जो जूलिएट है भले ही वो नाच रही लोगों के बीच खासकर सारे के सारी लड़किया है सारी के सारी खुबसूरत है लेकिन उन खुबसूरत लड़कियों में सबस दो महारी जिवल जो उसने कान में पेपाना है यहीं parce यहितिप एस सीफोप ओंडव ऐसे फिर्वी यह में वोमन को एत य। सफिरिकन लड़की को कह जाता है या एर फिकन और को कहा इटोपिया एक शहर है एफ्रिका में एक सीटी है और वहां की लड़की को एथिएप कहा जाता है अब यहां पैंक कोंट्रास्ट है वाइट और ब्लेक का यहां पर जहां पर भी आप देखोगे नहीं होगों पर कोंट्रास्ट दिया है तसा नगे लड़की को और जुल को ठीक है ? वो यीरिंग प्याए है वो डाइमेंड का है person तो इससे क्या हो रहा है कि वह लड़की का कलर ब्लैक और यह एरिंग का कलर वाइट जब दोनों मिक्स हो रहा है तो जादा खुल कर दीक रहा है वह यह ज्यादा उठकर दीक रहा है अगर मैं बोलू तो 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 उसी तरह से जुलेट दिखाई दे रहे हैं उन लोगों के तो ब्यूटीटे टूरी फो यूस none qo for'te कि उसक को इस सका इस्तमाल करना यानि उसकी खुबसूर्ती का इस तब gardens तर्व कि जार चियानी इस दुनिया में यह जो दुनिया बनी हुई ए यह धर्ती बनी हुई है इसके लाइक ही नहीं है इस खुबसूरती की फ़र अर्थ टू डियर टू डियर का मतलब होता है जादा महंगा डियर का मतलब होता है महंगा तो यहां पर ना इंग्लिश लिटरेचर में एक वर्ड के बहुत सारी मिनिंग्स निकलने यह आप लोगों धान में रखना है डियर का मतलब होता है कोई अजीज कोई प्यारा लेकिन डियर का और एक मतलब होता है जादा महंगा इसका मतलब यह वहा कि यह धर्ती लाइक नहीं है इस लड़की की लड़की को खुबसूरत को समालना यह लड़की कहां होएं चाहिए यह लड़की होने चाहिए जन्नत में तीक है क्योंकि यह वहां से उत्री है ऐसा इसका मानना है सो शूज ऑ स्नुवी ड़व ट्रोपिंग विट क्रोज यहां पर अब यहां पर जो पाच्वी लाइन ह उसका comparison कैसे किया देखो मानों जैसे जूलियट एक वाइट कबूतर है और वो काले कवों में बेट रही है यह घुम रही है यहाँ पर डव का मतलब होता है एक ऐसा पक्षी जो प्यार और अमन और शांती का प्रतीक है यह इनोसंट है मासूम है और रोमियो को जूलियट काफ की वाइट कलर का सनो जो होता है ना जिसे बरफ बोलते हम लोग इंगलिश में ठीक है वह हमेशा होता है वाइट इन कलर में तो उस कलर की वो लड़की है और देखो कैसे कैसे दिखाई देगा जब बहुत सारे कालों के बीच में अगर एक गोरा आ जाए तो वह जो गोरा है है वह काफी उठकर दिखाई देगा ठीक उसी तरह से उसने यहां पर कंपेरेजन किया है कि जितने भी लड़किया उसके आसपास डांस कर रही थी उस दिन और मानों जैसे की सारे कवे है और यह जो जूलेट है वह बहुत खुबसूरत कभूतर है यह कभूतरी ठीक है के लाइक ही नहीं भूल लड़कीयां इस खुबसूरती के लाइक है निए एस पासब है रूड बहुए सॉठयाा है ही सारी लड़किया खुबसूरती के ठीक है तब यह आपको इमाजन करना कि वो कितनी खुबसूरत होगी और जो रोमियों ने इस तरह के अलफाज इस्तमाल किये जूरिट लिए आज यूडर लेडी ओवर हर फैलोज शोगी एशारा करके झि अकैजी लड़की ओवर हर फैलोजश शोगी ओवर हर फेलोजश का मतलब बता एंव जो लोग उसके आस-पास खास कर लड़के या जो उसके साथ डांस कर रही थी शोस ऐसा दिखाई देता है वह अखेली लड़की ऐसी दिख रही है जैसे कि वह मानों एक कभूतरी हो और कभूवों के बीज में आकर फस गई है तो समझ लो कितनी खुबसुरत होगी दब मेजर डन दब मेजर डन का मतलब होता है डांस मेजर का मतलब होता है डांस दब मेजर डन I'll watch her place of stand अब रोमियो जो है न वो जाकर जूलिट से नहीं मिल सकता अब वो डांस कर रही है सारे लोग देख रहे हैं और यह आगर जाकर उससे मिलेगा वो इस चीज़ कर रहा था कि मैं कब कब डांस खतम होगा कब मैं जाकर उसको मिलू कब मैं उससे जाकर बात करो I'll watch her place of stand का दो मतलब निकलते हैं एक तो यह कि जब डांस खतम हो जाएगा वो कहां जाकर खड़ी होती है वो जगह वो देख रहा है यानि उसको पूरी तरह से डांस खतम होने से लेकर डांस शुरू ह या क्या करती है exactly वो उसकी ही रहा देख रहा है कि वो कब उसे अकेले में मिले और कब अकेली हो जाए कब वो लोगों से धूर हो जाए क्यों उससे वो अकेली मिलना चाहता है क्यों नहीं वो लोगों के पीचे उसे जाकर मिल सकता है क्योंकि वो दुश्मन के घराने से ताल अब इसको आप दोनों एक साथ पड़ोगे तो इसका मतलब यह निकलेगा उसने रोमियो ने सोचा कि यह जो लड़की है यह तो एक टाइप की देवी ही है जो आसमा से नीचे उतरी है वो चाहता है कि वो उसके जो गुनागर हाथ है जो उसने गुना कि है वो हाथ उस लड़की को लग जाए ताकि क्योंकि यह जो लड़की है इसे एक ब्लेसेट ऐनी एक तरह की ऐसी लड़की है जो काफी पवितर है ठीक है प्योर लड़की है तो इससे जब मैं अगर मेरा हाथ इससे लग जाए तो शायद मेरे भी कुछ में और सोचता है और टचिंग हर्स में ब्लेसेट माइ रूड हैंड यहां पर रूड हैंड का इस्तामल किया है यहां इस हाथ से मैंने बहुत सारे गुना कि अगर यह हाथ उस लड़की को लग जाए तो मेरा जीवन धन्य हो जाए ऐसा है समझ लो आप ठीक है डिट माइ हा प्यार था अब उसे लग रहा है कि वह प्यार नहीं था क्यूंकि व्रोजलीन भी उससे प्यार नहीं करती थी उसमें ऐसा कुछ नहीं था कि वह प्यार समझ सकें इसको ठीक हो सकता है उसे वह इनफैच्योएशन कहें इनफैच्योएशन क्या होती है एक तरफा प्यार ठीक रोजलिन के साथ में तो अब जो मैं कर रहा हूँ जूलियट के साथ वो है सचा पैर ऐसा रोमियो को लग रहा है आज मुझे पता चला कि प्यार होता क्या है जब मैंने यह देखा कोई दुरुष्चिप जब मैंने आज यह नजारा देखा तो आज कसम से मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं जो कर रहा था अब तक वह प्यार नहीं होता है फोग्ति प्वार स्वैर का मतलब होता है कसम लेना कसम देना ठीक है फोर आई नेवर-where-saw-to-beauty till this night वह यह दावा कर रहा है कि आज रात तक अभी तक मैंने अब से जब तक मैं पैदा हुआ हूँ और अब तक मैंने अभी तक इतनी खुबसूरत लड़की या इतनी खुबसूरती किसी औरत में नहीं देखी ठीक है इसलिए वह कसम ले रहा है अगर जब आप पईरी लाइन को दूसरी लाइन से जोड़ोगे तो आपको एक मेनी प्रिफुल सेंटर मिलेगा फोर आय नेवर सौन ट्रू ब्यूटी तिल इस नाइट कभी मैंने इस तरह की खुबसूरत लड़की देखी ही नहीं तो इस तरह की इस तरह का डिस्रिप्शन तारीफ जो रोमिय ने जुलिट के लिए कि अंदासा लगाओ कि वो लड़की कितन ने रहें बी इंगलिस क्लासे के साथ में थैंक यू सो मुच